कांगड़ा के एक इलेक्ट्रिकल व्यापारी राजीव वर्मा का शव रानीताल के पास मिलने से हर कोई सन्न है। उनके परिवार के मुताबिक राजीव वर्मा रविवार रात चंडीगढ़ जाने के लिए कांगड़ा बस अड्डे पहुंचे थे, जहां राजीव वर्मा के बेटे ने उन्हें बस लेने के लिए छोड़ दिया था, लेकिन राजीव वर्मा का शव रानीताल के रसूह के पास मिला है। बताया जा रहा है कि राजीव वर्मा के मोबाइल पर सुबह बेटी का फोन आने पर पुलिस वालों ने उठाया, तब जाकर ये पता चला कि ये शव कांगड़ा के एक प्रतिष्ठित इलेक्ट्रिकल व्यापारी का है। पुलिस वाले ये जांच में जुटे हैं कि राजीव वर्मा का शव यहां कैसे पहुंचा और रविवार रात्रि उसके साथ क्या हुआ। राजीव के सिर पर गहरी चोट के निशान हैं और गर्दन की हड्डी भी टूटी हुई बताई जा रही है, जिससे यह अनुमान लगाया जा रहा है कि बड़ी दरिंदगी से राजीव को मौत के घाट उतारा गया होगा। हालांकि पोस्टमार्टम के बाद ही खुलासा होगा कि राजीव की मौत कैसे हुई। राजीव वर्मा कांगड़ा के वार्ड आठ में अपने परिवार के साथ रहते थे और कांगड़ा पेट्रोल पंप के पास वर्मा इलेक्ट्रिकल स्टोर में अपने पिता के साथ कार्यरत थे।